हलो फ्रेंड्स मेरी चैनल में स्वागत है आपका मैंने बिना गैस जलाए दस काजू से देखी कितने अच्छे मिठाई बनाई है यह बहुत ही टेस्टी बनी थी आप एक बर जरूरी से ट्राई करें आएए देखते हैं इसे कैसे बनाना है मैंने इसके लिए एक कप चीनी मिक्सी के जार में डाला है और दो हरी इलाईची लाली है मैंने और दस काजू लिये हैं मैंने इसे भी मैं डाल के इसका fine powder बरना लेंगे दरदरा बिलकुल नहीं रखना है दम fine powder होना चाहिए देखिए ये बहुत ही fine powder बन के तयार है इसे हम एक ball में निकाल लेंगे अब कोई भी cup या कटोड़ी से इसे कर सकते हैं सभी समान हमें एक ही cup से लेना है अब देखिए एक cup मैंने नारियल का बुरादा लिया है जिसे desiccated coconut भी बोलते हैं इसे भी हम एक बार mixi में चला लेंगे इसका भी powder बना लेंगे हम इसे भी हम चीनी वाले ball में निकाल लेंगे चीनी के साथ और अब मैं इसमें डाल रही हूँ उसी cup से एक cup milk powder सभी चीजों को हम अच्छे से mix कर लेंगे हाथ से हम इसे अच्छे से mix करेंगे यह अच्छे से mix हो जाना चाहिए उसके बाद मैंने लिया है दूद यह normal दूद है गर्म की हुई है गर्म नहीं है ठंडी ही है इसे मैंने एक चमच डाला है आप एक चमच डाल के हलके हाथ से इसे मिला लें ज्यादा दूद नहीं डालें नहीं तो यह गिला हो जाएगा इसे देखिए मैं किस तरह से मिक्स कर रही हूँ ऐसे ही आप इसे हलके हाथ से मिक्स कर लें अब मैं इसमें डाल रही हूँ आदे चमच घी आप इसमें घी जरूर डालें आदा चमच काफी है घी अब घी डाल के हम मिला लेंगे इसे देखिए ये डो के फॉर्म में आ गया है मैंने सिर्फ इसमें एक कप दूद ही डाला है अब देखिए हम इसके तीन चार भाग कर लेंगे हाथों से मसलते हुए हम इसे चार भाग करेंगे इस तरह मसलने के बाद इसमें क्रैक्स नहीं रहते हैं आप इसी तरह इसे मसल लें और चॉपिंग बोर्ट या चकले पर आप इस तरह हाथों से इसे फैला लें जितना पतला या जितना मोटा आप रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं देखिए मैंने इसे लंबा फैला लिया है दोनों हाथों से अब मैं इसमें डाल रही हूँ पिस्ता की कत्रन है ये इसे पिस्ता को मैंने बारी काट लिया है आप चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं मुझे इसे प्रसाद में चड़ाना है इसले मैं चांदी का वर्क नहीं लगाऊंगी पिस्ता लगाने के बाद हम इसे अच्छे से उसमें रोल कर लेंगे देखे ये अच्छे से रोल हो गया है अब छोटे बड़े जिस साइज में आप काटना चाहें उस साइज में आप काट सकते हैं देखे मैं इसे काट ले रही हूँ आप इस मिठाई को एक बार जरूर ट्राइ करें एक बार बना लेंगे तो आपको बाहर से मिठाई लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी प्लीज इसे लाइक से और सब्सक्राइब करें